हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Tayari Karlo के हिंदी साहित्य के 1000 महत्वपूर्ण प्रश्न की सीरीज़ 29 में। दोस्तों, इससे पहले हमने 28 तक की सीरीज़ देख ली थी। अगर आपने उन सीरीज़ों को नहीं देखा है तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर आप उन्हें देख सकते हैं। इस सीरीज में हम प्रश्न संख्या देखेंगे 875 से लेके 900 तक के। तो ये जितने भी प्रश्न हैं ये आधारित होंगे हिंदी साहित्य पर। तो अगर आपने अभी तक नहीं देखा है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें, चैनल के प्लेलिस्ट में जाएं। इसके अतिरिक्त भी आपको बहुत सारी वीडियोस देखने को मिल जाएंगी।
तो पहला प्रश्न है आज का 875वां प्रश्न, कथा साहित्य में किस रचनाकार को कृषक संस्कृति का प्रमुख गायक, कृषक संस्कृति का प्रमुख गायक कहा गया है? तो यहाँ पे ऑप्शंस दिए हुए हैं फणीश्वरनाथ रेणु, शिवपूजन सहाय, नागार्जुन और प्रेमचंद्र। तो इनमें से बताना है कि किस रचनाकार को कृषक संस्कृति का प्रमुख गायक कहा गया है। सही उत्तर है ऑप्शन दा, मुंशी प्रेमचंद। ऑप्शन दा यहाँ पे सही है हमारा। फिर अगला प्रश्न है, हिंदी साहित्य में कौन सा रचनाकार द्वितीय भारतेंदु के नाम से विख्यात है? हिंदी साहित्य में द्वितीय भारतेंदु के नाम से कौन सा रचनाकार विख्यात है? तो यहाँ पे ऑप्शंस है प्रताप नारायण मिश्र, बालकृष्ण भट्ट, राधाचरण गोस्वामी, बद्री नारायण चौधरी, प्रेम घन। तो इसमें से कौन सा है? प्रताप नारायण मिश्र, ऑप्शन आ यहाँ पे सही है। फिर अगला प्रश्न है, सन 1873 में हिंदी नई चाल में ढली, यह कथन किसका है? सन 1873 में हिंदी नई चाल में ढली, यह कथन किसने कहा था? ऑप्शंस दिए हुए हैं इंशाअल्लाह खां, सदल मिश्र, भारतेंदु हरिश्चंद्र, राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद। तो बताइए इसमें से कौन सा है? भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का यह कथन है, ऑप्शन सा, भारतेंदु हरिश्चंद्र। प्रश्न है, आधुनिक हिंदी में कौन सी विधा बोध कथा के रूप में जानी जाती है? नीचे ऑप्शंस हैं, बोध कथा के रूप में आधुनिक हिंदी में कौन सी विधा है जो बोध कथा के रूप में जानी जाती है? ऑप्शंस है कहानी, उपन्यास, लघु कथा और नाटक। तो इसमें से बताइए कौन सी है? लघु कथा, ऑप्शन सा, लघु कथा।
फिर और प्रश्न दिया हुआ है, उनका गद्य मुर्दे में कफन फाड़कर उठ बैठने की शक्ति संचारित करता है, यह कथन किस रचनाकार के लिए है? ये कथन है उनका गद्य मुर्दे में कफन फाड़कर उठ बैठने की शक्ति संचारित करता है, ये प्रस्तुत कथन किस रचनाकार के लिए है? तो ऑप्शन है चंद्रधर शर्मा गुलेरी, महादेवी वर्मा, प्रेमचंद और पंडित बेचन शर्मा उग्र। तो यहाँ पे जो सही उत्तर है वह है महादेवी वर्मा जी का, ऑप्शन बा। प्रश्न है, एकांतवासी योगी नाम से हर्मिट का अनुवाद किसने किया है? हर्मिट का अनुवाद एकांतवासी योगी के नाम से किसने किया है? ऑप्शंस हैं राम नरेश त्रिपाठी, श्रीधर पाठक, मुकुटधर पांडे और सुमित्रा नंदन पंत। तो इसमें से किसने किया है? श्रीधर पाठक ने, ऑप्शन बा श्रीधर पाठक जी ने किया है। फिर प्रश्न है, हिंदी साहित्य में कलम का सिपाही किसे कहा गया है? कलम का सिपाही के नाम से कौन विख्यात है? ऑप्शन दिया हुआ है प्रेमचंद, बाबूराव विष्णु पराड़कर, अमृतलाल नागर, रामविलास शर्मा। तो बताइए इसमें से कौन विख्यात है? तो सही उत्तर है ऑप्शन आ प्रेमचंद। प्रश्न है, मुझको क्या ढूंढे बंदे मैं तो तेरे पास रे, यह किसकी पंक्ति है? ऑप्शंस है रहीम, रैदास, दादू या फिर कबीर। तो यह पंक्ति किसकी है? तो प्रस्तुत पंक्ति है ऑप्शन दा कबीर जी की। फिर प्रश्न है, बंगला का विकास किस किस भाषा से हुआ है? बंगला भाषा का विकास किस भाषा से हुआ है? पैशाची, ब्राचड़, शौरसेनी या फिर मागधी। तो इसका जो बांग्ला का विकास हुआ है वह मागधी भाषा से हुआ है, ऑप्शन दा मागधी भाषा से। प्रश्न है, हिंदी की प्रथम रचना श्रावकाचार किसकी रचना है? मतलब इसके लेखक कौन है श्रावकाचार के? ऑप्शन है सरहपाद, देवसेन, पुष्य या चंदबरदाई। तो यहाँ पे ऑप्शन कौन सा इसमें सही होगा? हिंदी की प्रथम रचना श्रावकाचार किसकी रचना है? देवसेन की, ऑप्शन बा देवसेन कृत श्रावकाचार। प्रश्न है, यथार्थवाद में किस दृष्टि की प्रधानता है? यथार्थवाद में किस दृष्टि की प्रधानता है? ऑप्शन के तौर पे है व्यक्ति केंद्रित, परंपरा केंद्रित, वस्तु केंद्रित या फिर रूप केंद्रित। तो इसमें से कौन सा सही होगा?
ऑप्शन सा, वस्तु केंद्रित। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन सा सही है। अगला प्रश्न है, भूले बिसरे चित्र किस विधा की रचना है? आत्मकथा है, जीवनी है, उपन्यास है या फिर रेखा चित्र है? तो बताइए, भूले बिसरे चित्र किस विधा की रचना है? उपन्यास। ऑप्शन सा, उपन्यास विधा की रचना है। फिर प्रश्न है, केशव कही न जाई का कहिए पंक्ति किस कवि की है? यह पंक्ति किस कवि की है? ऑप्शन के तौर पे यहाँ पे दिया हुआ है, सूरदास, परमानंद दास, तुलसीदास या फिर केशव दास। किसकी है? सही उत्तर है ये तुलसीदास जी की है। ऑप्शन सा, तुलसीदास कृत है। प्रश्न है, मुझे चांद चाहिए किस विधा की रचना है? कविता है, कहानी है, नाटक है या फिर उपन्यास है? किस विधा की है? तो मुझे चांद चाहिए एक उपन्यास है, यह उपन्यास विधा की रचना है। ऑप्शन दा। प्रश्न है, प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया है? नीचे ऑप्शन है नागपुर, हैदराबाद, बंबई, मद्रास। प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन इनमें से कहाँ आयोजित किया गया है? नागपुर में। कहाँ भैया? नागपुर में आयोजित किया गया था प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन। अगला प्रश्न है, इनमें से मार्क्सवादी आलोचक कौन है? ऑप्शन नगेंद्र, विजयेंद्र स्नातक, अज्ञेय या फिर रामविलास शर्मा। कौन सा आलोचक? मार्क्सवादी आलोचक कौन है? रामविलास शर्मा। ऑप्शन दा, रामविलास शर्मा मार्क्सवादी आलोचक हैं। प्रश्न है, वियोगी हरि का पूरा नाम क्या था? ऑप्शन आ योगी हरि, हरिहर प्रसाद द्विवेदी, योगेंद्र हरि या फिर हर प्रसाद द्विवेदी। तो इसमें से कौन सा उत्तर है जो सही है? हरिहर प्रसाद द्विवेदी। ऑप्शन बा, हरिहर प्रसाद द्विवेदी। प्रश्न है, उक्ति व्यक्ति प्रकरण किसकी रचना है? ऑप्शन हेमचंद्र, ज्योतिश्वर ठाकुर, दामोदर शर्मा या फिर राम सिंह। उक्ति व्यक्ति प्रकरण किसकी रचना है? दामोदर शर्मा की। ऑप्शन सा।
प्रश्न है, फंतासी का प्रयोग, जिसे फंटेसी का प्रयोग किस कवि ने सबसे अधिक किया है? फंटेसी का प्रयोग किस कवि ने सबसे अधिक किया है? इनमें ऑप्शंस दिए हुए हैं, इनमें से बताना है। मुक्तिबोध, जयशंकर प्रसाद, सुमित्रानंदन पंत या फिर महादेवी वर्मा ने। तो सबसे ज़्यादा जो प्रयोग किया है वह मुक्तिबोध ने किया है। ऑप्शन आ, फैंटेसी का प्रयोग सबसे ज़्यादा मुक्तिबोध ने किया है। प्रश्न है, छायावाद के लिए रामचंद्र शुक्ल ने किस शब्द का प्रयोग किया है? किस शब्द का प्रयोग किया है? वैयक्तिकतावाद, मधुचर्या, हालावाद या फिर राष्ट्रीय संस्कृति धारा। तो इनमें से किस शब्द का प्रयोग छायावाद के लिए रामचंद्र शुक्ल ने किया है? मधुचर्या, ऑप्शन बा, मधुचर्या शब्द का प्रयोग किया है। प्रश्न है, चीड़ों पर चांदनी किस विधा की रचना है? चीड़ों पर चांदनी किस विधा की रचना है? उपन्यास है, कहानी है, यात्राव्रत है या फिर नाटक है? तो ये एक यात्रा व्रत है। चीड़ों पर चांदनी एक यात्रा व्रत है। प्रश्न है, पराधीन सपनेहु सुख नाहिम किसकी पंक्ति है? तुलसीदास, जायसी, रहीमदास या फिर कबीर? सही उत्तर है तुलसीदास, ऑप्शन आ, तुलसीदास जी की पंक्ति है। प्रश्न है, पूर्वाग्रह पत्रिका का प्रकाशन कहाँ से हुआ? पूर्वाग्रह पत्रिका का प्रकाशन कहाँ से हुआ? भोपाल, लखनऊ, इलाहाबाद या फिर कानपुर। तो इनमें से कहाँ से इसका प्रकाशन हुआ था पूर्वाग्रह पत्रिका का? भोपाल, ऑप्शन आ, भोपाल से हुआ। फिर प्रश्न है, कलम का सिपाही किसकी रचना है? तो कलम का सिपाही किसकी रचना है? ऑप्शंस देख लेते हैं। मदन गोपाल, रामविलास शर्मा, अमृत लाल नागर या फिर अमृत राय। तो इनमें से किसकी रचना है कलम का सिपाही? तो सही उत्तर है अमृत राय, ऑप्शन दा, अमृत राय की रचना है। प्रश्न है, हिंदी साहित्य में किस रचनाकार को 20वीं सदी में वैदिक युग का मॉडल कहा गया है? 20वीं सदी में वैदिक युग का मॉडल किस रचनाकार को कहा गया है? ऑप्शंस दिए हुए हैं सियाराम शरण गुप्त, मैथिली शरण गुप्त, भारतेंदु हरिश्चंद्र या फिर बालकृष्ण भट्ट।
सही उत्तर है सिया राम शरण गुप्त को। ऑप्शन आ, सिया राम शरण गुप्त को 20वीं सदी में वैदिक युग का मॉडल कहा गया है। प्रश्न है, संस्कृति के चार अध्याय पुस्तक का लेखक कौन है? रामधारी सिंह दिनकर, हजारी प्रसाद द्विवेदी, विद्यानिवास मिश्र या फिर महावीर प्रसाद द्विवेदी। तो इनमें से कौन है संस्कृति के चार अध्याय पुस्तक का लेखक? सही उत्तर है रामधारी सिंह दिनकर, ऑप्शन आ।
दोस्तों, अगर यह वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आपके पास कोई सुझाव है, कोई कमेंट है, कोई समस्या है तो उसे आप कमेंट बॉक्स में जाकर शेयर कर सकते हैं। इसके अलावा हमारे सोशल नेटवर्क पर भी मैसेज कर सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत-बहुत धन्यवाद।